सब्सक्राइब कीजिए द परफेक्ट क्लासेस चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
स्टूडेंट्स, आप सभी का आपके चैनल द परफेक्ट क्लासेस में स्वागत है। शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की WORKSHEET 21 डिस्कस कर रहे हैं बच्चों। क्लास सिक्स की WORKSHEET है, विषय गणित है, 16 सितंबर 2021 की WORKSHEET है। टॉपिक है भिन्न, उचित विषम मिश्रित भिन्न, तीनों के बारे में पढ़ेंगे, उचित भिन्न, विषम भिन्न और मिश्रित भिन्न के बारे में। तो स्टार्ट करते हैं। प्रस्तावना, हम जानते हैं भिन्न संपूर्ण का हिस्सा होता है। उदाहरण एक बटे चार, चार बटे पाँच, मतलब कोई एक चीज़ है बच्चों, उसके तीन भाग हैं, ठीक है, तो उन तीन भाग में से एक भाग, तो ये क्या हो गया, एक बटे तीन हो गया, इस तरह से, ठीक है। एक बटे तीन का अभिप्राय है तीन में से एक हिस्सा, ऐसे ही चार बटे पाँच का अभिप्राय है पाँच में से चार हिस्से, ठीक। इस प्रकार के भिन्नों को उचित भिन्न कहते हैं, जिसमें किन्हें कहते हैं उचित भिन्न, देखिए यहाँ पर भी बताया हुआ, उचित भिन्न में अंश हमेशा हर से छोटा होता है, ये जो होता है अंश ये छोटा होता है, हर बड़ा होता है। उदाहरण जैसे छः बटे नौ हो गया, पाँच बटे सात, बारह बटे पंद्रह, तीन बटे चार, इन सब में क्या है, नीचे वाले हर बड़े हैं और ऊपर वाले अंश छोटे हैं, इसलिए इन्हें उचित भिन्न कहते हैं। विषम भिन्न किसे कहते हैं बच्चों, देखिए क्या होगा यदि अंश हर से बड़ा होता है। उदाहरण जैसे आठ बटे सात, आठ बड़ा सात छोटा, तो इसमें अंश बड़ा होता है हर छोटा होता है। ऐसे ग्यारह बटे छः, पाँच बटे तीन, सात बटे दो इत्यादि। क्या ऐसा संभव है कि सात में से आठ हिस्से लेना, छः में से ग्यारह हिस्से लेना, तीन में से पाँच हिस्से लेना, दो में से सात हिस्से लेना? तो बच्चों ऐसा तो नहीं हो सकता, ठीक है। तो नहीं, ऐसा संभव नहीं है कि सात में से आठ हिस्से ले सकें या छः में से ग्यारह हिस्से लेना, तीन में से पाँच हिस्से, दो में से सात हिस्से। तो ऐसे भिन्नों को हम क्या कहते हैं, विषम भिन्न कहते हैं, जिनके अंश बड़े होते हैं और हर छोटे होते हैं। अब मिश्रित भिन्न देख लेते हैं वो क्या होते हैं। तो देखिए बच्चों, मिश्रित भिन्न, पिंकी, सोनल, पायल और पार्थ के पास नौ केले हैं। वे इन नौ केलों को आपस में बराबर बांटना चाहते हैं। बताओ प्रत्येक बच्चे को कितना मिलेगा। उन्हों उन्हें आठ केलों में से दो दो केले पूरे और शेष नवे केले में से एक चौथाई केला मिलेगा। पिंकी का हिस्सा है दो सही एक बटे चार, सोनल का दो सही एक बटे चार, पायल का दो सही एक बटे चार, पार्थ का दो सही एक बटे चार। इस प्रकार का भिन्न जो पूर्ण संख्या और भिन्न को लेकर बनाता है उसे मिश्रित भिन्न कहते हैं। मतलब कितना शेष बचेगा, कितनी चीज़ चौथाई मिलेगी, ठीक है, ये सब आता है। तो ये आपको जो इस तरीके से लिखा मिले वो हो गया मिश्रित भिन्न। अब देखते हैं मिश्रित भिन्न को विषम भिन्न में बदलना। मिश्रित भिन्न को बच्चों विषम भिन्न में कैसे बदलते हैं। मिश्रित भिन्न को विषम भिन्न में बदलने के निम्न नियम हैं इस प्रकार। पहला है पूर्ण संख्या को हर से गुणा करो, प्रथम पद से प्राप्त संख्या में अंश को जोड़ें, दूसरे पद से प्राप्त संख्या को हर के ऊपर लिखें। उदाहरण देखो बच्चों, जैसे ये है, मैं आपको यहाँ भी सिखा देती हूँ एक बार। पाँच सही दो बटे तीन है। अब क्या होगा, इसकी इससे गुणा होगी बच्चों, तीन की पाँच से, ठीक है।
तीन की पाँच से गुणा हुई कितने हो गए? पाँच दिया पंद्रह, ठीक है। अब ये इससे प्लस हो जाता है जो गुणा होकर आता है, ठीक है, अंश से पंद्रह प्लस दो और ये बटे में तीन ही रहता है, तो इन दोनों को जोड़ दो कितना आएगा? पंद्रह और दो सत्रह, सत्रह बटे तीन, अंश बड़ा हो गया हर छोटा, ये विषम भिन्न हो गई, तो ये मिश्रित भिन्न से हमने ये विषम भिन्न बना ली। ऐसे बनाते हैं, आओ अभ्यास करें। क्वेश्चन नंबर वन है, निम्नलिखित में से उचित भिन्न पहचाने और उन्हें गोला लगाएं। उचित वो होती हैं बच्चों जिनका अंश छोटा होता है और हर बड़ा होता है। तो देखिए ये हो गई एक तो सात बटे नौ, सात छोटा है नौ बड़ा है, आठ बटे तीन नहीं है, ये अनुचित भिन्न है क्योंकि आठ बड़ा है तीन छोटा है। छः बटे सात उचित भिन्न है क्योंकि छः छोटा है और सात बड़ा है। ग्यारह बटे तीन भी नहीं है। चार बटे नौ उचित भिन्न है क्योंकि चार छोटा है नौ बड़ा है, तो अंश छोटा होना चाहिए उचित में, हर बड़ा होना चाहिए। अब इसे करके देख लेते हैं, दो पंचे दस और आठ अट्ठारह, अट्ठारह बटे पाँच, ये भी अनुचित भिन्न, ये भी मतलब विषम भिन्न बनेगी, उचित नहीं है ये, ठीक है। अब पाँच बटे चार ये भी नहीं है, नौ बटे आठ ये भी नहीं है, अब ये है उचित भिन्न छः बटे ग्यारह, ठीक है। अब इसे चेक कर लेते हैं, पाँच एकम पाँच और तीन, आठ बटे पाँच ये भी नहीं है, सात बटे पाँच भी नहीं है, तो बस बच्चों हमारे पास एक ये सात बटे नौ, छः बटे सात, चार बटे नौ, छः बटे ग्यारह, ये हैं चार उचित भिन्न इन सब में, उन पर हमने गोला लगा दिया, बस आपको ऐसे ही गोले लगाने हैं। अब प्रश्न नंबर दो देखते हैं, निम्न मिश्रित भिन्न को विषम भिन्न में बदलिए। तो आइए बदलते हैं। पहला क्वेश्चन हमारे पास तीन सही छः बटे सात, पहले हम इसकी इसमें गुणा करेंगे, कितना आ जाएगा? तीन सत्ते इक्कीस, फिर प्लस ये वाला प्लस कर देंगे, प्लस छः, तो कितना आ जाएगा? सात, तो तीन सत्ते इक्कीस प्लस छः कितने हो गए? सत्ताईस हो गए, ठीक है, सत्ताईस बटे सात आंसर आ गया इसका। तो ये तो हो गया आपका पहला सवाल, ठीक है। अब दूसरा सवाल करते हैं। दूसरा सवाल है, देखो दूसरा सवाल यहाँ कर लेते हैं हम, पहला दोबारा से कर देती हूँ, तीन सही छः बटे सात, तो ये हो गया तीन सत्ते इक्कीस, इक्कीस प्लस छः बटे सात, तो ये आ गया आंसर आपका सत्ताईस बटे सात, ठीक है, ऐसे कर लेंगे। अब दूसरा ये कर लेते हैं, ये क्वेश्चन नंबर दो का है ये वाला पहला, अब हम दूसरा करेंगे। दूसरा क्या है, एक सही दो बटे नौ, ठीक है, एक सही दो बटे नौ। अब नौ की इससे गुणा करेंगे, ठीक है, तो नौ की एक से गुणा करेंगे नौ ही आ जाएगा, उसमें दो प्लस कर देंगे, नौ और दो ग्यारह, तो ये आंसर क्या आ जाएगा बच्चों, ग्यारह बटे नौ, ठीक है। वर्कशीट कंप्लीट हो गई, ऐसा कर लेंगे और फर्स्ट में आप सर्कल कर लेंगे जैसे मैंने बताए थे। तो वर्कशीट कंप्लीट हो गई, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.